दूर किसी जंगल में कालू कववा रहता था कालू कववा काफी गरीब था क्योंकि कालू कववे के पास कोई काम नहीं था कालू कववे को कोई नौकरी ही नहीं मिल रही थी परन्तु कालू कववा शादी करना चाता था मिनो चेडिया मैं तो बहुत जारा परेशान हूँ मैं रोजाना नौकरी की तलाश में निकलता हूँ परंतो मुझे नौकरी है के मिल ही नहीं रही और देखो तो मुझे पहले सब पक्षियों की शादी भी हो गई अब अगर मेरी नौकरी लगे तभी तो कोई कवी मुझे से शादी करेगी न हाँ कालू करवे तुम्हारी नौकरी नहीं है जिस कारण कोई कवी तुम से शादी करने के लिए तयार नहीं लेकिन तुम चेंता मत करो तुम्हारी चलदी कोई नौकरी लग जाएगी मिनुचेडिया वो जो तुम्हारी दोस्त है ना रानी कवी, वे मुझे बहुत पसंद है, मैं उससे शाधी करना चाता हूँ क्या रानी कवी? ठीक है कालुकरवे, मैं रानी कवी से बात करती हूँ, अगर वे मान गई, तो तो तुम्हारी शाधी हो चाहेगी ये कहकर मिनोचेडिया फोरण रानी कवी के पास जाती है रानी कवी मुझे तुमसे बहुत सरूरी बात करनी है जरा मेरी बात सुनो हाँ हाँ बोलो बोलो मिनोचेडिया क्या बात है बोलो मैं सुन रही हूँ रानी कवी मेरा जो दोस्त है न कालू कवा वो तुम से शादी करना चाता है पर अंतो उसकी कोई नोक्री नहीं इसलिए बिचारे कालू कवे से कोई कवी शादी भी नहीं कर रही मिनोचेडिया मैं अपनी बेहन के शादी किसी गरीब कवे से नहीं होने दूँगा अगर कालू कवा अमीर होता तो मैं अपनी बेहन के शादी फॉरण करवा देता हूसे भाई मुझे कोई मसला नहीं है गरीबी से मैं कालू जी के साथ मेहनत करके कुछ ना कुछ बंदो बस कर लूँगी अरे वा नानी कवी इसका मतलब तुम राजी हो हाँ मिनोचेडिया मैं कालू जी से शादी करने के लिए तयार हूँ ठीक है भाई जब मेरी बेहन ही राजी है तो मुझे कोई मसला नहीं बस फिर कालू कवा भी शादी की बात सुनकर बहुत जादा खुश हो जाता है फिर कुछी दिनों बात कालू कवे और राणी कवी की शादी हो जाती है राणी वैसे तो मैं हमेशा से किसी अमीर कवी से शादी करना चाता था ताके मैं भी उससे शादी करके अमीर हो जाओ परन्तु मुझे कोई ऐसी कवी मिली ही नहीं कालू जी नौकरी में कुछ भी नहीं रखा बस मैंने सोच लिया है अब मैं भी आपके साथ नौकरी करूंगी और हम दोनों मिलकर काफी सारे पैसे जमा करेंगे और फिर अपना एक अच्छा सा कारूबार खोल लेंगे देखना एक दिन हम भी बहुत ज़ादा अमीर हो चाएंगे अरे रानी नौकरी तो है ही नहीं मेरे पास कालू जी मेरे भाई ने मेरी और आपकी नौकरी उल्लू सेट के खेट में लगा दी है अब से हम उल्लू सेट के खेट में ही काम करेंगे बस फिर कालू कववा और रानी कववी मिलकर उलू सेट के खेत में काम करने लगे थे और बस कुछी महीनों बाद उनके पास काफी सारे पैसे जमा हो जाते हैं अब कालू कववा अपना एक फलों का बाखरी लेता ही और अब आइस्ता आइस्ता कालू कववे का अपना एक बड़ा सा घर भी हो जाता ही अब तो कालू कववा काफी जादा अमीर हो गया था परन्तु अमीर होने के साथ साथ कालू कववा थोड़ा लालची भी हो गया था मैं अपनी मेने से कितना अमीर हो गया हूँ काश कि अगर मैंने किसी अमीर कवी से शादी की होती तो आज मैं और भी जादा अमीर होता रानी कवी के इतने अच्छे होने के बावजूद भी कालू कवब पश्ता रहा था कि इसने रानी कवी से शादी क्यों कर ली बस फिर उस जंगल में एक सोनी कववी भी आ जाती हैं जो के एक बड़ा सा सोनी का हार भी पहनी हुई थी और काफी जादा अमीर लग रही थी बबलू भाईया ये जंगल तो बहुत अच्छा है हम यहां आराम से रह सकते हैं सोनी कववी और बबलू कववे को पता था कि पूरे जंगल में सबसे ज़ादा अमीर पक्षी कालू कववा है सोनी कववी काश कालू कववे की शादी ना होई होती तो मैं तुम्हारे शादी कालू कववे से करवा देता भाईया देर तो अभी भी नहीं हुई उस अमीर कालु कर्वे से शादी तो मैं अभी भी कर सकती हूँ बस उसे थोड़ा सा बेयोकूब बनाना होगा हमें अरे सोनी कवी अगर तुम्हारे शादी कालु कर्वे से हो गई फिर तो बहुत अच्छा हो जाएगा हम कालू कवे को लोट लेंगे और बहुत जादा अमीर हो जाएंगे हम आप ठीके रहे हैं मैं अभी चाती हूँ कालू कवे के पास और जाकर उसे अपने जाल में फसाती हूँ ये कहकर सोनी कवी कालू कवे के पास चली जाती है कालू कववा सोनी कववी की बात सुनकर सोच में पढ़ जाता है ये सोनी कववी तो बहुत अमीर लग रही है कितना महंगा सोने का हार पैना है इसने अगर मैं इससे शादी कर लूँ तो तुम्हें और भी जादा अमीर हो चाऊंगा सोनी कववी मैं तुम्हें सोच कर बताता हूँ ये कहकर कालू कववा अपने घर की तरफ चला जाता है रानी, आज एक कववी मेरे खेत में आई थी वे थी तो बहुत जाधा अमीर और पता है मुझसे कह रही थी कि मैं उसे शादी कर लू ताके मैं आउर भी जाधा अमीर हो जाओं मैं सोच रहा हूँ कि मैं उसको वी से शादी कर ही लेता हूँ ताके मैं और भी जादा अमीर हो जाऊँ क्या कालू जी आप क्या के रहे हैं मैं तो आपकी पत्नी हो ना तो फिर आप दूसरी शादी कैसे कर सकते हैं रानी मैं तुमसे इजाज़त नहीं ले रहा सिर्फ तो मैं बता रहा हूँ कि आप मैं दूसरी शादी करने वाला हूँ कालू जी अगर आपने दूसरी शादी कर ली तो मैं आपके साथ बिलकुल नहीं रहूंगी आपको हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर चली जाऊंगी हाँ तो चली चाओ वैसे भी तुमसे शादी करके मुझे कोई फाइडा नहीं मिला कालू जी सूच ले अगर मैं एक बार चली गई तुमें दुबारा कभी वापस नहीं आऊंगी फिर और तुमका चाओगी मेरा घर छोड़के मैं तुमें खुद ही अपने घर से निकाल देता हूँ फिर कालू कववा रानी कववी को अपने घर से निकाल देता है और रानी कववी उदास होकर मिनुचेडिया के पास आती है और मिनुचेडिया को सारी बात बताती है अदे दे ये तुम क्या कहे रही हो रानी कवी वे सोनी कवी तो बहुत चलाखे मैं उसे बहुत पहले से चानती हूँ पता हैं वे अमेरिकवों से शादी करके उन्हें लूट कर भाग चाती है यकीनन में कालू कवी के साथ भी कुछ ऐसा ही करेगी परंतु मिनोचेडिया कालू जी तो मेरी बास सुनने को ही तयार नहीं है वे तो बस उसोनी कवी से शादी करना चाते हैं हम मैं जानती हूँ सोनी कवी और उसकी भाई को वो दोनों बहुत चलाखे उन दोनों ने दूसरे जंगलों में भी कावी सारे कवी को लूटा है लेकिन इस बार मैं ऐसा होने नहीं दूंगी इस बार तो मैं उन दोनों को पकड़वा कर ही रहूंगी शादी की सारी सजावट हो गई थी आज कालू कवी और सौनी कवी की शादी थी कालु काववा तो काफी जादा खुश था बस एक बार इस कववे से मेरी शादी हो जाए तो रात को में नेन की गोली पाने में मिला कर इसे पिला दूंगी और इसके सारे पैसे और इसकी सारी जायदा लेकर भाग जाओंगी कालू कववा बहुत जादा खुश था कि तबी वहाँ पर मिनुचेडिया तोते और उल्लू सैनिक को लेकर आती है रुक जाओ कालू कववे ये शादी कभी नहीं हो सकती क्योंकि ये सोनी कववे धू के बाद है इसने बहुत से पक्षियों को धू का दिया है कालू कववे मैं दूसरे जंगल में रहता हूँ और ये सोनी कववी मेरे बराबर वाले घर में रहती थी इसने तो बहुत से कववों को लूटा है ये अमीर कववों से शादी करके उनके सारे पैसे और उनकी सारी जादार लूट कर भाग जाती है यकीनां ये तुम्हारे साथ भी बिल्कुल ऐसा ही करेगी क्या सोनी कववी तुम मुझे इतना बड़ा धुका दे रही थी मैं तो तुमें बहुत अच्छा समझता था उलू सैनिक फॉरण से इन धुके बाद पक्षियों को पकड़ कर ले जाओ और इन दोनों को करी से करी सजा दो फिर उलू सैनिक लाकर उन दोनों को पिंजरे में कैट कर देता है और उन दोनों को अपनी गलती की सजा मिल जाती है रानी तुम मुझे माफ कर दो आज फिर से तुमने मुझे इतनी बड़ी मुसीबसे बचा लिया तुम्हारी वज़ा से मैं इतना जादा अमीर हुआ और मैं तुम्हें ही भूल गया था मुझे माफ कर दो रानी कालू जी आपको अपनी गल्पी का एसास हो गया मेरे लिए यही बहुत है मैंने आपको माफ किया बस फिर कालू कववा और रानी कववी खुशी खुशी अपनी जिन्देगी गुजारने लगते हैं आज कालू कववा काफी सालों के बाद मिठू माराच की कैसे अज़ाद हुआ था इसलिए कालू कववा बहुत ही ज़ादा खुश था कालू कववे मैंने काफी सालों के बाद आज तुम्हें पिंजरे से अजाद किया है चाओ चाके अपने परिवार से मिल लो लेकिन हाँ आगे से कभी भी कोई गलत काम नहीं करना वरना मैं दुबारा से तुम्हें पिंजरे में कैद कर दूँगा और तो मैं कभी भी पिंजरे से अजाद नहीं करूंगा और फिर कालू कावा खुशी हुशी अपने परिवार से मिलने के लिए चला जाता है कालू जी तुम मुझे तो यकीन नहीं हो रहा इतने सालों के बार तुम अपने घुसले में वापस आ गए हो रॉनी आज मुझे मिठ्धु माराज ने अजाद कर दिया है आज से मैं अजाद हूँ मेरा जो मन करेगा वो मैं करूंगा कालू जी तुम भोजन चुराते हुए पकड़े गए थे इसलिए मिठ्धु माराज ने तुमें इतने सालों तक पिंजरे में क्याद रखा था लेकिन आज से तुम कभे भी किसी भी पकषी का बोजन चुरी नहीं करोगे मैं इस मिठ्धु माराज को तो सबक सिका कर ही रहूंगा मिठ्धु माराज ने मुझे इतने सालों तक पिंजरे में कैद रखा था मैं मिठ्धु माराज से अपना बद्दा तो ले कर ही रहूँगा कालू जी अब कोई ऐसा वेसा काम मत कर देना कि मिठ्धु माराज दुबारा से तुम्हें पिंजरे में कैद कर दे हाँ ठीक है रानी चलो मैं अभी चलता हूँ मुझे अपने दोस्त बबलु कववे से मिलने के लिए जाना है और फिर ये कहकर वे कालु कववा अपने दोस्त बबलु कववे के पास चला जाता है अरे कालू कवे मेरे दोस्त तुम अजाद हो गए मुझे बहुत जादा खुशी हो रही है हाँ मेरे दोस्त बबलू कवे मुझे मिठ्धू माराज ने आज ही अजाद कर दिया है लेकिन बबलू कवे मुझे मिठ्धू माराज से अपना बदला लेना है क्यों नहीं कालू कवे मिठ्धु माराज से तो तुम्हें अपना बदला लेना ही चाहिए देखो मेरे दोस्त मैं चाता हूँ के मैं इस पूरे जंगल का माराज बन जाओं लेकिन मैं जब तक इस जंगल का माराज नहीं बन सकता हूँ जब तक के मिठ्धु माराज नहीं मर जाते मैं तुम्हें दो भोजन से बरी पोटलियां दूँगा तुम्हें मिठ्धु माराज को चंगल से बाहर ले जाकर मार देना है और सभी पक्षियों को आकर कहना है के मिठ्धु माराज को एक चील खा गई है ठीक है मेरे दोस्त कालू कववे अगर तुम मुझे दो भोजन से बरी पोटलियां दोगे तो मैं ये तुम्हारा काम जरूर करूँगा ठीक है पहले तुम ये काम करो उसके बाद मैं तुम्हारी दोनों भोजन की पोटलियां तुम्हें दे दूँगा और फिर बबलु कववा मिठु माराज को मारने का मनसूबा बना लेता है और वे फोरण मिठु माराज के पास चला जाता है मिठु माराज आप मेरे साथ जल्दी चलें मुझे आपको एक बहुती अच्छी चीज दिखानी है अगर थोड़ी सी देर हो गई तो वे चीज वहाँ से चली जाएगी पर बबलु का वे वे क्या चीज है चो तुम मुझे दिखाना चाते हो बताने का वक्त अभी नहीं है आप मेरे साथ जल्दी से चलें अच्छा अच्छा ठीक है बबलु का वे चलो सैनिको मेरे साथ चलो मिठु माराज सैनिकों तो साथ वो ले जाते हैं जो ढरते हैं क्या आप भी ढरते हैं मिठु माराज नहीं बबलु कववे मैं किसी से भी नहीं ढरता हूँ तो फिर आप सैनिकों को साथ मत ले जाएए वरना सब यही समझेंगे कि आप तो बहुत जादा ढरते हैं और फिर बबलु कववा मिठू माराज को लेकर अपने साथ चला जाता है बबलु कववे ये तुम मुझे कहा ले आए हो और तुम मुझे कौन सी चीज दिखाने लाए हो यहाँ पर तो कोई भी ऐसी चीज नहीं है और फिर बबलु कववा फॉरन मिठु माराज को पहार की चोटी से धका दे देता है अब मिठु माराज का खेल खतम हो गया है अब मैं जंगल में जाता हूँ और सभी पक्षियों को कह देता हूँ कि आज से जंगल का नया माराज कालु कववा है और फिर ये कह कर वे बबलू कववा चंगल की तरफ चला जाता है पक्षियों बड़े ही दुख की बात है मैं और मिठू माराज चंगल से बाहर जा रहे थे कि अचानक एक चील ने मिठू माराज पर हमला कर दिया और मिठू माराज उसी समय मर गए लेकिन मिठू माराज ने मरते मरते मुझसे कहा था कि जंगल का नया माराज कालू कववे को ही बनाना मिठू माराज की मौत की खबर सुन कर तो सभी पक्षी बहुत जादा ही उदास हो जाते हैं और कालू कववा तो बहुत जादा खुश हो जाता है पक्षियों मिठू माराज का होकुम सराखों पर अगर मिठू माराज चाते हैं कि इस जंगल का नया माराज मैं बनू तो ठीक है आज से इस जंगल का नया माराज मैं ही हूँ सभी पक्षी भी कालू कवे को अपना नया माराज सुएकार कर लेते हैं बबलु कवे तुमने मेरा काम किया ये लो तुम्हारी दो भोजन से बरिपोट लिया कालु कवे बस ये बात किसी को भी पता नहीं चलनी चाहिए इस बात का खयाल रखना तुम वरना चंगल के पक्षी ना तो तुम्हें छोड़ेंगे और ना ही मुझे दूसरी तरफ एक वेजी पक्षी ने मिठ्धु माराच की जान बचा ली थी और अब मिठ्धु माराच बिलकुल ठीक थे मिठू माराज आप कुछ दिनों के लिए आराम कीजिए कुछ दिनों के बाद आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे फिर आप अपने जंगल चले जाना वैंची तुम्हारा बहुत शुक्रिया जो तुमने मेरी जान बचाए चलो अब मुझे अपने जंगल जाना है नहीं नहीं मिठू माराज आप अभी अपने जंगल नहीं जा सकते हैं क्योंकि आपकी तवियत अभी पूरी तरा से ठीक नहीं होई है जब आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे तो आप अपने जंगल चले जाना दूसरी तरफ कालू का हुआ चंगल का माराज बनने के बाद तो हर समय अराम ही करता रहता और जब भूक लगती तो खोब मजे मजे के भोजन खाता कालो जी जब से तुम इस जंगल के माराज बने हो जब से तो मेरे दिन ही फिर गए हैं हर समय मजी मजी के भूजन काते हैं हम दोनो रानी मैंने मिठ्धु माराज से अपना बद्दा भी ले लिया और मेरा माराज बनने का सपना भी पूरा हो गया है कुछ दिन ऐसे ही गुजर जाते हैं कुछ दिनों के बाद मिठ्धु माराज की तब्यद बिल्कुल ही ठीक हो जाती है और मिठ्धु माराज कहते हैं वे जी अब मेरी तब्यद बिल्कुल ठीक हो गई है अब मुझे अपने जंगल चले जाना चाहिए हाँ मिठ्धू माराच, आपकी तवियत बिलकुल ठीक हो गई है, अब आप अपने जंगल जा सकते हैं और फिर मिठ्धू माराच, खुशी-खुशी अपने जंगल चले जाते हैं कवे माराच आज आपने हम सब पक्षियों को यहां क्यों जमा किया हैं आखिर क्या बात हैं पक्षियों बात यह है कि मैंने फैसला किया है जो तुम सब पक्षियों को मानना ही होगा कवे माराच आपने क्या फैसला किया है पताए हमें मैंने ये फैसला किया है कि आज के बाद मेरे जंगल में तुम मैंसे कोई भी पक्षी नहीं रहेगा तुम सब पक्षी अपना अपना समान लेकर मेरे जंगल से निकल जाओ क्योंकि इस जंगल में अब कववा और कववी ही रहेंगे मैंने काफी सारे कववा और कववियों को अपने जंगल में बुला लिया है अब से वे सब कववा और कववी मेरे जंगल में रहेंगे इसलिए सबी पक्षी अपना समान बान कर जंगल से निकल जाएं पर कववे माराज हम इस जंगल को छोड़ कर कहा जाएंगे इस जंगल के इलावा हमारे पास रेने के लिए और कोई भी जगा नहीं है वो सब मैं कुछ नहीं जानता हूँ मैं इस जंगल का माराज हूँ मैं जो भी आदेश दूँगा वो तुम सब पक्षियों को मानना ही होगा चलो निकल जाओ मेरे जंगल से बस कालुकवे बहुत हो गया तुम्हारा तुमने मेरे जंगल के पक्षियों को बहुत तंकिया है लेकिन अब मैं वापस आ गया हूँ अब मैं तुम्हे और तुम्हारे दोस बबलुकवे को नहीं चोड़ूँगा मिठू माराज को जिन्दा देखकर जंगल के सभी पक्षि बहुत ही ज़ादा खुश हो जाते है और कालुकवा बहुत ज़ादा हैरान हो जाता है जंगल के प्यारे पक्षियों इस बबलुकवे ने मुझे एक पहाड़ की चोटी से धका दे दिया था जिसके कारण मैं जमीन पर घिर कर भी होश हो गया था तो फिर एक व्याद जी ने ही मेरी जान बचाई और मैं अब बिल्कुल ठीक हूँ मिठू माराज मुझे माफ कर दे मैंने तो ये सब कुछ कालुकवे के कहने पर किया था वरना मेरा इसमें कोई दोश नहीं है असल में कालुकवे इस जंगल का माराज बनना चाता था और कालुकवे को मिठू माराज से अपना बद्दा भी लेना था इसलिए कालुकवे ने मुझे दो भोजन की पोटलियां दी और मुझे ये काम करवाया बबलु कवे की ये बाद सुनकर तो मिठु माराज और जंगल के सभी पक्षी बहुत ही जादा घुसे में आ जाते हैं कालु कवे मैंने तुम्हे इतने सालों तक पिंजरे में कैद रखा था लेकिन फिर भी तुम बाद नहीं आए अब मैं तुम्हें हमेशा हमेशा के लिए पिंजरे में कैद कर दूँगा और बबलु कवे तुमने भी इस कालु कवे की बात मानकर मुझे मारने की कोशिश की थी इसलिए मैं तुम्हें भी पिंजरे में कैद करूँगा और फिर मिठू माराज के हुकम से कालू कववे और बबलू कववे को हमेशा हमेशा के लिए पिंजरे में कैद कर दिया जाता है और फिर मिठू माराज दुबारा से अपने जंगल के माराज बन जाते हैं और सभी पक्षी बहुत ही जादा खुश हो जाते हैं